हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? होपफुली सब अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। ओके, सो देखिए आज हम करने वाले हैं class 12 के एलिमेंट बुक में से एक नए चैप्टर की शुरुआत, जो कि इलेवेंथ चैप्टर Differential Equations का चैप्टर है। होपफुली आपको डिफरेंशिएशन, integration और उनकी एप्लीकेशंस जो है बड़े अच्छे तरीके से समझ आई होगी, क्योंकि अगर आपको उनमें प्रॉब्लम है तो सजेशन रहेगा कि पहले आप डिफरेंशिएशन और integration को अच्छे से समझ लें, उसी के बाद ये इलेवेंथ चैप्टर Differential Equation का जो चैप्टर है उसको कंटिन्यू करें, क्योंकि बिना डिफरेंशिएशन integration के इस चैप्टर को करना मुश्किल है, काफ़ी दिक्कत आपको आने वाली है, क्योंकि कम्प्लीटली हमें हर क्वेश्चन में या तो डिफरेंशिएशन की हेल्प लेनी पड़ेगी या integration की हेल्प लेनी पड़ेगी। ओके, सो बिना उसके सर्वाइव करना ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा हमारे लिए। तो आज की इस वीडियो में हम 11.1 एक्सरसाइज कंप्लीट कर देंगे, तो चलिए शुरुआत कर देते हैं। ओके, सो चैप्टर की शुरुआत करते हुए एक बार पहले ये डिस्कस कर लेते हैं कि एक्चुअली Differential Equation क्या होती है, है ना। Differential Equation एक ऐसी इक्वेशन को बोलते हैं जिसमें हमारे पास ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स होते हैं जिनको हम नॉर्मली एक्स से डिनोट करते हैं, डिपेंडेंट वेरिएबल्स होते हैं जिनको हम नॉर्मली वाई से डिनोट करते हैं। हम जैसे लिखते हैं ना कि y is equal to three x plus one, तो जैसे जैसे x की वैल्यू चेंज होगी तो y की वैल्यू भी चेंज होती रहती है, है ना। एक्स वन होगा तो वाई फोर हो जाएगा, एक्स टू होगा तो वाई सेवन हो जाएगा। तो x पर डिपेंड कर रहा है y, है ना। तो इस वजह से x को तो बोला जाता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल और y को बोला जाता है डिपेंडेंट वेरिएबल, कि वो डिपेंड कर रहा है x पर, है ना। तो एक ऐसी इक्वेशन जिसमें डिपेंडेंट वेरिएबल भी हो, इंडिपेंडेंट वेरिएबल भी हो, कोफिशिएंट्स भी हो सकते हैं, होते हैं बल्कि, है ना, और Differential Equations भी हो, डिफरेंशियल सॉरी इक्वेशन बोल रहा हूँ, डिफरेंशियल पार्ट जो है जैसे d y by d x या d two y by d x या d three by d x square sorry cube, है ना, कि फर्स्ट ऑर्डर सेकंड ऑर्डर, ये जितने भी डेरिवेटिव्स हैं, डेरिवेटिव वाले टर्म भी आपको देखने को मिले, वेरिएबल्स भी आपको देखने को मिले, इक्वल का साइन भी आपको देखने को मिले। तो इस तरह की जो इक्वेशंस होती है वो बोली जाती है Differential Equations. तो ये सारी की सारी जो यहाँ पर हमें दे रखी है वो सभी क्या है, Differential Equations हैं। और अब हमें उन Differential Equations की क्या क्या बतानी है, एक तो डिग्री बतानी है और एक उन Differential Equations का ऑर्डर भी बताना है। तो क्या होता है ये ऑर्डर और क्या होती है डिग्री। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर ऑर्डर को देखना होता है कि जैसे आप डिफ्रेंशिएशन के चैप्टर में डबल डेरिवेटिव तक करके आया है, सेकंड डेरिवेटिव, है ना। ऐसे ही थर्ड डेरिवेटिव, फोर्थ डेरिवेटिव कितने भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है क्वेश्चन पर। तो यूँ समझिए कि एक डिफरेंशियल इक्वेशन में किसी की भी बात करें, एक एक करके सभी पर काम करेंगे, तो डिफरेंशियल इक्वेशन में जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव आपको नज़र आता है, कि जैसे ये नज़र आया है ना, तो इससे बड़ा और कोई नज़र आ रहा है डी थ्री का नहीं नज़र आ रहा है, यही सबसे हाईएस्ट है, है ना। इससे छोटा भले ही हो, लेकिन हमें तो हाईएस्ट देखना है। तो ये क्या कहलाता है, कितने ऑर्डर का है ये, ये है हमारे पास टू, यानी कि सेकंड डेरिवेटिव है। दैट मीन्स कि ये सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है। तो जो इसका ऑर्डर होगा वही इस पूरी की पूरी इक्वेशन का ऑर्डर बोला जाएगा, ठीक है। यानी कि इस पूरी इक्वेशन का जो ऑर्डर है वो ऑर्डर कितना होगा, टू होगा, कि ये टू ऑर्डर का डिफरेंशियल इक्वेशन है। क्लियर। ऐसे ही एक एक करके सब पे बात करेंगे। अब बात करते हैं डिग्री की। डिग्री देखने के लिए हम क्या करेंगे, डिग्री देखने के लिए हम ये करेंगे कि जो हाईएस्ट डेरिवेटिव वाली टर्म आपको नज़र आ रही है, जैसे एक ये है और एक ये है, ठीक है, इनमें से हाईएस्ट कौन सी है, ये वाली है, तो हम इसको कर देंगे इग्नोर। और फिर हमें ये देखना है कि इस हायर ऑर्डर डेरिवेटिव वाली जो टर्म है इसकी होल पावर कितनी है। फ़िलहाल पावर वन है, तो वो वन पावर एक्चुअल में क्या कहलाएगी, डिग्री कहलाएगी। किसकी कहलाएगी, इस पूरी की पूरी इक्वेशन की डिग्री कहलाएगी, ठीक है। अगर यहाँ पर पावर कितनी होती इसकी, दो होती, तो ये दो डिग्री किसकी कहलाती, पूरी इक्वेशन की डिग्री कहलाती। In the same way three हो जाता तो थ्री डिग्री की, फोर होता तो फोर, ठीक है। तो हमें किसको चेक करना है, जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव वाली जो टर्म है उसकी पावर जो होगी वो हमें क्या बताएगा, डिग्री ऑफ द इक्वेशन हमें बताएगा, ठीक है। अब इसमें भी एक और चीज़ आपको नोटिस क्या करनी है कि जब भी हमें ये डिग्रीज चेक करनी है, वो डिग्रीज़ की जो पावर है वो पावर क्या होनी चाहिए, नेचुरल नंबर में होनी चाहिए, ठीक है। अगर वो नेचुरल नंबर में नहीं है, रेडिकल पावर में है, यानी फ्रैक्शनल में है, नेगेटिव में है, तो हम पहले कुछ ना कुछ प्रोसेस करके उनको पॉजिटिव बनाएंगे, ठीक है, और विदाउट पॉइंट की बनाएंगे, हमें फ्रैक्शनल फॉर्म भी नहीं चाहिए, और तब जाकर हम उसकी डिग्री बता पाएंगे। क्लियर। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को देखिए। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है अपने पास, कोस एक्स डी एक्स। अभी आपको यहाँ पर कम्प्लीटली ये फ्लैट फॉर्मेशन में नज़र आ रहा होगा, तो हम क्या करते हैं, एक इस पोर्शन को उधर ले जाते हैं, तो ये प्लस से उधर जाकर क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, है ना।
अब ये देखिए जो डी एक्स है इसको हम इसके नीचे लेके आ सकते हैं, तो कोस वाई क्या बन गया, d y by d x बन गया, और इज इक्वल टू में क्या है, माइनस कोस एक्स है। तो इज इक्वल टू में कुछ भी और डजेंट मैटर। लेकिन ये देखिए एक चीज़ और आपको क्या देखनी है अब साथ साथ, कि अगर ट्रिग्नोमेट्री है तो क्या वो ट्रिग्नोमेट्री उस डिफरेंशियल पार्ट का, या यूँ कम यूँ कहिए कि उस ट्रिग्नोमेट्री का एंगल ये डिफरेंशियल पार्ट तो नहीं है। फ़िलहाल हम देखें तो इस ट्रिग्नोमेट्री का एंगल वाई है, यहाँ पर इस ट्रिग्नोमेट्री का एंगल ये एक्स है, तो ये डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो सकते हैं, नो वरी, ठीक है। लेकिन कोई ऐसी सिचुएशन ना हो कि इनका एंगल हमारे डिफरेंशियल पार्ट है, ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, वो गलत हो जाएगा। तो वहाँ ऐसी सिचुएशन में हम उसकी डिग्री मेंशन ही नहीं करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखिए इसमें d y by d x ही सबसे बड़ा डेरिवेटिव हमें नज़र आ रहा है। दैट मीन्स कि हम बोल सकते हैं therefore order of differential equation क्या है, फ़िलहाल वन है। एंड इसी तरीके से degree, degree of this differential equation वो भी कितनी हो जाएगी, वन, क्योंकि यही जो हाईएस्ट है उसकी पावर कितनी है, देखो वन ही तो है, है ना। तो यही इसकी क्या हो गई, डिग्री हो गई। क्लियर। इसको कर लेते हैं कॉपी, बार बार लिखना तो पड़ेगा ही हर क्वेश्चन में। चलिए सेकंड पार्ट करते हैं। देखिए सेकंड पार्ट में सेकंड क्वेश्चन ही एक्चुअली क्या है, one plus x y multiply y d x then plus one minus x y x d y, yes x d y is equal to zero. अब देखिए बार बार इतनी शिफ्टिंग करने के बजाय हम एक और काम कर सकते हैं। क्या, मैं throughout d x common लेके डिवाइड कर देता हूँ, या ऐसे कर लेते हैं कि थ्रू आउट हमने डी एक्स से डिवाइड कर दिया, तो इधर डी एक्स को मैं ही डी एक्स से डिवाइड करूँगा तो ख़त्म। यहाँ मैंने इसको डी वाई को डी एक्स से डिवाइड किया तो d y by d x बच जाएगा, और जीरो को डिवाइड करेंगे तो जीरो ही बचेगा, है ना। तो देखिए हमारे पास सिंपल सी ऐसी फॉर्मेशन तैयार हो गई। अब यहाँ हम इसको बड़े आराम से देखकर बता सकते हैं कि इसका ऑर्डर कितना है। हाईएस्ट ऑर्डर हमें इसका वन ही देखने को मिल रहा है, है ना। और इसकी डिग्री कितनी होगी, इसकी पावर भी, होल पावर भी हमें कितनी देखने को मिल रही है, वन ही देखने को मिल रही है, राइट। चलिए थर्ड क्या है, third d two y by d x square D two y by d x square plus इसके साथ कुछ और भी था, d y by d x y था और minus x square is equal to zero. यहाँ पर इसके ऑर्डर और डिग्री कितनी हो जाएगी, तो ऑर्डर ऑफ डिफरेंशियल बताइए कितना है। हाईएस्ट ऑर्डर आपको यही देखने को मिल रहा है, नीचे स्क्वायर नहीं लिखा मैंने, तो दैट मीन्स कि इसका ऑर्डर कितना हो गया टू, और इसी की होल पावर कितनी है, इसकी होल पावर वन है, दैट मीन्स कि इसकी डिग्री भी कितनी हो गई, वन हो गई। क्लियर। चलिए नेक्स्ट करते हैं फोर्थ, क्या है, d y by d x whole raise to power four, d y by d x whole raise to power four, three y d two y by d x square, three y d two y by d x square और इज इक्वल टू ज़ीरो, है ना। तो देयरफॉर अभी देखिए इसकी ऑर्डर की अगर हम बात करें तो ऑर्डर क्या है, देखिए ये तो सिंगल डेरिवेटिव है, ये डबल डेरिवेटिव है, तो डबल ज़्यादा होता है, दैट मीन्स कि इसका ऑर्डर कितना है, टू है। अब इस डबल डेरिवेटिव वाले की पावर कितनी है, वन ही है, दैट मीन्स कि इसकी डिग्री कितनी हुई, वन हुई। क्लियर, आसान है। चलिए अब कोशिश करते हैं कि यहीं इनके साथ साथ यहाँ पर इनकी डिग्री और ऑर्डर लिखते हैं। सो ऑर्डर इसका कितना हो जाएगा बताइए। देखिए single derivative, single derivative, double derivative, तो डबल बड़ा होता है तो ऑर्डर इसका कितना हो गया, टू हो गया। तो अब हमें डबल की ही पावर देखनी है कि डबल की पावर कितनी है, फिलहाल वन ही है, दैट मीन्स कि इसकी डिग्री कितनी हो गई, इसकी डिग्री हो गई वन के इक्वल, राइट, क्लियर। चलिए नेक्स्ट सिक्स, सिक्स में हम देखिए डी एक्स है, डी एक्स से थ्रू आउट डिवाइड कर दे तो डी बाई डी एक्स इधर आ जाएगा, तो इसका ऑर्डर आपको नज़र आ गया होगा कितना है, वन है। डिग्री कितनी होगी इसकी, डिग्री भी वन हो जाएगी, राइट। चलिए यहाँ पर देखिए सिंगल डेरिवेटिव सेंथ में क्या, यानी कि सिंगल डैश से रिप्रेजेंट किया गया है। सो, यानी कि जो डबल डैश होगा वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, डबल डेरिवेटिव को। यानी कि अगर यहाँ ऐसे डबल डैश आ गया तो दैट मीन्स कि d two y by d x square है। क्लियर। तो यहाँ पर आप अब देख के बता सकते हैं कि इसका जो ऑर्डर है वो ऑर्डर क्या है, ऑब्वियसली दो है। तो जो डबल ऑर्डर डेरिवेटिव की टर्म है उसकी पावर कितनी है, वन, दैट मीन्स कि इसकी डिग्री कितनी हुई, वन के इक्वल। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, अब यहाँ पर जो एट्थ क्वेश्चन है, इस एट्थ क्वेश्चन में हमारे पास देखिए p को इन्होंने d y by d x बोल रखा है और p जो है वो किसी उसका स्क्वायर भी हो रहा है और उसका देखिए यहाँ पर रूट भी होने लग रहा है, है ना। तो दैट मीन्स कि हमें इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई तो करना पड़ेगा। तो क्या है ये, y is equal to p x, eighth लेके चलते हैं, y is equal to p x plus square root, square root के अंदर a square p square plus b square, yes a square p square plus b square, ऐसा कुछ है।
तो देखिए यहाँ पर p की जो है वो कहीं ना कहीं एक रेडिकल पावर भी है। कहाँ है? ये री रूट, रूट कितनी पावर होती है? वन बाई टू होती है, है ना। तो दैट मीन्स कि हमें पहले क्या करना पड़ेगा, इस रेडिकल पावर को ख़त्म करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन वर्क स्टार्ट करते हैं। मैंने पहले क्या किया, पी एक्स को शिफ्ट कर लिया ताकि एक तरफ मुझे सिर्फ रूट नज़र आए, a square p square plus b square. अब मैंने क्या किया, स्क्वेयरिंग बोथ साइड कर दी। तो स्क्वेयरिंग करते तो इधर ए माइनस बी का होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटी लग जाएगी, a square plus b square minus two a b. ठीक है, मैंने पी लास्ट में क्यों लिख लिया, क्योंकि ये d y by d x को रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, हम समझने के लिए बाद में इसका कर देंगे। और राइट हैंड साइड में जब स्क्वायर किया तो रूट हट गया, ये बन गया a square p square plus b square. यहाँ लिख दीजिए स्क्वेयर्ड बोथ साइड्स। क्लियर। अब p की जगह समझने के लिए हम ऐसा करते हैं कि p की वैल्यू रख देते हैं। ठीक है, p क्या है basically d y by d x है, तो उसका स्क्वायर और एक्स स्क्वायर है साथ में, minus two x y d y by d x. ऐसे ही यहाँ भी a square d y by d x का whole square plus b square. तो अब आप नोटिस करोगे कि यहाँ पर इसका जो ऑर्डर है वो ऑर्डर हमारे पास कितना हो जाएगा। देखिए first derivative, first derivative, first derivative, यानी ऑर्डर तो वन हो गया, लेकिन उस फर्स्ट डेरिवेटिव की भी हाईएस्ट पावर कहाँ है, यहाँ तो वन पावर है, लेकिन यहाँ टू पावर है, यहाँ वन पावर है और यहाँ टू है, तो ओवरऑल हाईएस्ट कितनी है, टू ही है। तो दैट मीन्स कि इसकी डिग्री कितनी आ गई, टू के इक्वल आ गई। क्लियर। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एट। चलिए नेक्स्ट करते हैं नाइन्थ। नाइन्थ में भी देखिए हमारे पास क्योंकि रूट आए हुए है, रेडिकल की पावर, सॉरी रेडिकल पावर बनी हुई है ना, तो दैट मीन्स कि हमें इसको सबसे पहले क्या करना होगा, सिंप्लीफाई करना होगा। So d two y by d x square किसके इक्वल है, root of one plus d y by d x. तो यहाँ किया हमने स्क्वेयरिंग बोथ साइड, तो स्क्वेयरिंग करते ही d two y by d x square, left hand side का भी स्क्वायर हो जाएगा, राइट हैंड साइड में रूट हट जाएगा। अब देखिए रूट हटने के बाद अब हम आराम से यहाँ पर देख सकते हैं कि भाई इसका ऑर्डर कितना है, इसका ऑर्डर इसका ऑर्डर कितना हो जाएगा भाई, ये देखिए डबल डेरिवेटिव है, दैट मीन्स कि टू इसका ऑर्डर हो गया, और उसी की हाईएस्ट पावर कितनी है, टू ही है, यानी कि इसकी डिग्री भी टू के इक्वल हो गई। क्लियर? तो ये था अपना नाइन्थ। चलिए टेंथ करते हैं। टेंथ में भी आपको फिर से देखिए रूट नज़र आ रहा है, तो एक स्टेप डायरेक्ट करें कि इसमें मैंने d y by d x को लेफ्ट साइड में शिफ्ट कर लिया। अब हमारे पास क्या बच गया, root of one plus d y by d x का होल क्यूब। अब देखिए स्क्वेयरिंग बोथ साइड करें, सो लेफ्ट हैंड साइड का स्क्वायर होगा, तो लेफ्ट हैंड साइड का स्क्वायर करेंगे तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटी लगा दें, a square plus b square minus two a b, and right hand side में हमारे पास क्या होगा, रूट हट जाएगा। अब देखिए अब कोई रेडिकल पावर नहीं है, तो अब यहाँ पर इनका ऑर्डर कितना हो जाएगा, देखिए first derivative first derivative first derivative, तो ऑर्डर तो वन है, लेकिन इन फर्स्ट डेरिवेटिव की हाईएस्ट पावर तो मुझे तीन देखने को मिल रही है, दैट मीन्स कि इसकी डिग्री कितनी हो गई, तीन हो गई, राइट। तो ये था हमारा टेंथ क्वेश्चन। इलेवेंथ देखते हैं। इलेवेंथ तो शायद से आप डायरेक्टली कर ही लेंगे। चलिए देखिए इसका ऑर्डर बताइए, इसका ऑर्डर कितना होगा, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव देखने को मिल रहा है, दैट मीन्स कि ऑर्डर टू है, और इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी, डिग्री भी इसकी कितनी पावर है, इसकी एक ही पावर है, यानी डिग्री कितनी हो गई, वन हो गई, राइट। चलिए ट्वेल्थ, हाँ ट्वेल्थ है। देखिए ट्वेल्थ में हमारे पास क्या है कि पहचान बताई थी ना आपको स्टार्टिंग में कि भाई कोस का एंगल नहीं होना चाहिए d y by d x. Actual में बात क्या होती है, बात होती है पॉलिनोमियल बनाने की। क्या ये एक पॉलिनोमियल सिचुएशन बन जाएगी, नहीं बनेगी, इसकी वजह से मैंने ये पहचान बताई थी आपको, है ना। तो ट्रिग्नोमेट्री का एंगल नहीं होना चाहिए d y by d x, double derivative, triple derivative, कोई भी। तो यहाँ पर इसकी डिग्री तो नहीं निकल सकती, लेकिन इसका जो ऑर्डर है वो ऑर्डर कितना हो जाएगा, इसका ऑर्डर टू हो जाएगा, ठीक है, इसकी वजह से। लेकिन इसकी होल पावर की वजह से हम यहाँ पे इसकी डिग्री टू नहीं लिखेंगे, ओनली बिकॉज ऑफ दिस, ठीक है। इसने गड़बड़ कर दी। अगर यहाँ ऐसा कुछ होता कि मान लीजिए कोस एक्स और उसके मल्टीपल में d y by d x होता, तो इसकी जो डिग्री है वो हम दो लेकर चलते। तो फिलहाल इसकी डिग्री नहीं है, लेकिन ऑर्डर कितना है, दैट मीन्स कितनी बार इसमें डेरिवेटिव किया हुआ है, दो बार डेरिवेटिव किया हुआ है, तो इसका ऑर्डर टू हो गया है। क्लियर। चलिए थर्टीन, थर्टीन में भी देखिए सेम प्रॉब्लम आ रही है, साइन का एंगल बना हुआ है हमारे पास, क्या ये सिंगल ऑर्डर डेरिवेटिव, तो इसकी डिग्री तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन इसमें जो डेरिवेटिव हो रखा है वो देखिए सेकंड डेरिवेटिव तक हो रखा है, दैट मीन्स कि इसका ऑर्डर कितना हो गया, इसका ऑर्डर हो गया टू के इक्वल। क्लियर, समझ पा रहे होंगे। चलिए फोर्टीन्थ करते हैं। देखिए फोर्टीन्थ में फिर से हमारे पास रेडिकल पावर आ गई, तो दैट मीन्स कि हमें पहले इसको फिनिश करना पड़ेगा, इस रेडिकल पावर को हटाना पड़ेगा, ठीक है। P d two y by d x square. तो चलिए क्या करें, वन बाय थ्री को ख़त्म करने के लिए क्यूबिंग की हमें हेल्प लेनी पड़ेगी, है ना, क्यूबिंग बोथ साइड्स। तो उससे क्या हुआ कि लेफ़्ट साइड में हमारे पास कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बच गया और राइट हैंड साइड में क्यूब किया तो d two y by d x square की पावर थ्री और पी की भी पावर थ्री, ऐसी सिचुएशन बन गई, है ना। अब यहाँ देखिए, क्या हमें इस चार पावर को खोलने की ज़रूरत है? एक्चुअली नहीं, हमें यहाँ पर इस चार पावर को खोलने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है उस चार पावर के अंदर है ही नहीं। अगर यहाँ इसके अंदर होता तो हमें मजबूरन चार पावर खोलनी पड़ती ताकि हम डिग्री पता कर सके, लेकिन जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है वो तो यहाँ है, तो दैट मीन्स कि इसका ऑर्डर तो टू हो गया और उसी की पावर कितनी है देखिए तीन है, तो इसकी डिग्री भी कितनी हो गई, तीन के इक्वल हो गई, है ना। लेकिन अगर यहाँ सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव होता तो हमें ये मजबूरन चार पावर ओपन करनी पड़ती। क्लियर? चलिए ये था अपना फोर्टीन्थ क्वेश्चन। नेक्स्ट करते हैं फिफ्टींथ, क्या है, find the sum of the order and the degree of the differential equation, ये जो भी हमें गिवन है। तो चलिए देखिए, वैसे इसको जब हम ओपन करेंगे तब भी यहाँ पर दो पावर ही आनी है इसकी, और यहाँ पर भी एक्चुअली इसकी दो पावर बन रही है, लेकिन ये तो कट जाएगा। ठीक है ठीक है ठीक है, यहाँ सिचुएशन चेंज होगी, हमें इसको ओपन करना ही पड़ेगा। चलिए करते हैं। देखिए क्या गिवन था, x plus d y by d x, ये भी हमें देखना पड़ेगा, d y by d x, अगर अभी हम ध्यान नहीं देते, शायद से वन था, हाँ प्लस में वन है, तो अगर हम ध्यान ना दें तो यहाँ पर हमारे लिए दिक्कत क्या आती है, हम ये सोचते भाई इधर ही ये फर्स्ट डेरिवेटिव है, फर्स्ट डेरिवेटिव यहाँ रहेगा तो ऑर्डर तो वन हो जाएगा और डिग्री इसकी टू हो जाएगी। जबकि अभी देखना इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं तो इसकी डिग्री पे क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। ये देखिए x square, squaring both side कर दिया, plus d y by d x का square plus two time of x d y by d x और इज इक्वल टू में d y by d x whole square plus one. तो यहाँ देखिए दोनों तो सेम बन गए, ये तो कैंसिल हो गए। अब जो बचा पोर्शन हमारे पास, अब उसमें ऑब्जर्व कीजिए कि हमारे पास जो चीज़ें बची हैं उसके अकॉर्डिंगली ऑर्डर कितना है, ऑर्डर तो वन है, लेकिन अब डिग्री देखिए, डिग्री भी वन ही बच गई है ना। दैट मीन्स कि यहाँ पर इन दोनों का ऑर्डर का और डिग्री का सम पूछा था, ये देखिए sum of the order and the degree, तो कितना हो जाएगा तो बता देंगे। Therefore sum of order and degree किसके इक्वल आ गया, वन प्लस वन यानी कि टू के इक्वल। क्लियर? तो वैसे एक्सरसाइज आसान थी लेकिन समझनी ज़रूरी थी, क्योंकि ये डिग्री और ऑर्डर जो वर्ड्स हैं ये हम आगे बार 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 इनको यूज़ किया करेंगे। अगर आपको अभी दिक्कत आती है इनमें तो फिर आगे ऑब्वियस सी बात है दिक्कत आनी ही है, है ना। तो बड़े ध्यान से करने वाली एक्सरसाइज है, छोटी-छोटी बारीकियां जो मैंने बताई है वो ध्यान रखिएगा। चलिए ठीक है, कंटेंट अच्छा लगा है, समझ में आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी कुछ ना कुछ बेनिफिट हो। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ।